तीन चीज़ हैं जैसे अविद्या, काम और कर्म। जैसे अविद्या अविद्या मतलब अपने बारे में गलत जानकारी। जैसे तेरी उम्र का लड़का बढ़िया, जैसे तेरी नौकरी लग जाए और बढ़िया तू काम काज करे, अब तेरे को एक बीमारी घुस जाएगी <laughs> शादी करना है। <laughs> तो मूल समस्या है मैं कौन हूँ, यहाँ से अज्ञान चालू होता है।
तो जैसे पिताजी अपन ने एक टॉपिक पे बात करी कि सब कुछ पाके भी इंसान दुखी है, पर जिसके पास कुछ नहीं है वो भी बहुत दुखी है। जैसे कि एक गरीब सोचता है कि यार मेरी गरीबी दूर हो जाए, वो उस पैसे से दुखी है। अमीर जिसके पास बहुत पैसा है वो ज़्यादा पैसे से दुखी है। जिसके पास जॉब है वो दुखी है, जिसके पास जॉब नहीं वो उससे ज़्यादा दुखी है। गवर्नमेंट सर्वेंट वाला दुखी है कि प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा अच्छा है, प्राइवेट सेक्टर वाला दुखी है कि गवर्नमेंट सर्वेंट ज़्यादा अच्छा है। मतलब सबके सब लोग दुखी है। तो इस इसका क्या मेन कारण है?
देखो क्या है, वो कहते हैं ना कि कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी और कोई धन से दुखी, <laughs> थोड़े थोड़े सभी दुखी।
हम्म।
तो सुखी कौन है? जो भगवान का दास है। सूरदास, रैदास, कबीरदास ये आनंद को उपलब्ध हुए।
हम्म।
तो मूल कारण जैसे तीन चीज है, जैसे अविद्या, काम और कर्म। जैसे अविद्या, अविद्या मतलब अपने बारे में गलत जानकारी, जैसे मैं कौन हूँ। तो जैसे गीता कहती कि तुम आत्मा हो, आप पूर्ण हो। जैसे परमात्मा के अंश, ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। तो जैसे ईश्वर के अंश है आप, तो ईश्वर के साथ पूर्ण है, आनंदमय है, तो आप भी उसके अंश हो। अरे जैसे सूर्य का अंश अग्नि, जब आप माचिस की तीली जलाओगे तो वो गुण उसमें रहेंगे। जैसे प्रकाश देना उसकी दाही कर सकती। जैसे पानी, तो छोटी बूंद भी लोगे तो उसमें जो शीतलता और गीला करने की दोनों चीज रहेगी। तो ऐसे ही आप ईश्वर के अंश हो, तो ईश्वर कैसा आनंदमय है, तो इसलिए आप आनंद चाहते हो, पूर्ण है वो। अब मतलब जैसे अविद्या, अपने बारे में गलत जानकारी,
तो वो पढ़ाया नहीं जाता ना कहीं पे भी, किसी को पता ही नहीं है, तो पता कहाँ से चले।
हाँ, तो अब ये तो सीखा जाता है क्या मतलब, जैसे बिना जैसे या तो कोई गुरुकुल जाओ या कोई आध्यात्म गीता रामायण पढ़ो या जो भी।
आजकल के माँ बाप ही नहीं करने देते मतलब बच्चे को पागल समझते हैं। अगर जैसे बच्चा ऐसी बात करे ना तो अधिकतम माँ बाप उसको पागल ही समझते कि तू क्या क्या बात कर रहा है या कहाँ क्या देख क्या क्या।
नहीं नहीं, देखो अब कोई कोई क्या समझे क्या नहीं समझे, ये तो कहते ना, सुनो सबकी और करो मन की। जैसे तो जब तक ये मनन चिंतन नहीं करोगे, मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, आध्यात्म क्या है, संसार क्या है, तो इसके लिए मनन चिंतन की आवश्यकता पड़ती है।
मैं तो क्या जैसे आपसे बहुत फ्रेंकली बात कर लेता हूँ क्योंकि आपने मुझे उस माहौल में डाल रखा है, मगर हर बेटा अपने पिताजी से इस टॉपिक पे बात करे तो पॉसिबल ही नहीं है, मतलब ये, ये अभी इस वर्ल्ड में तो।
नहीं नहीं, जैसे कोई ज़रूरी नहीं है कि आप उनसे सीख, जिसको सीखना है वो सीख जाता है। जिसमें, जिसको कहते हैं जिज्ञासा, जानने की अगर इच्छा है उसमें तो जान लेता है, और जिसको जानना ही नहीं है उसका कोई उपाय नहीं है।
तो
जैसे प्यासा है तो पानी ढूंढ लेगा, और अगर प्यास नहीं है तो फिर तो जैसे अविद्या, अपने बारे में गलत जानकारी, जैसे तुम आत्मा हो तो आत जो आत्मज्ञानी रहते हैं उनको कोई दुख नहीं होता है। जैसे लाइट जली और अंधेरा गायब, तो उसको कोई दुख नहीं होता है। जैसे ही आप आत्माओं से हटे तो इच्छा जागती है, काम, मतलब जैसे इच्छा जागी तो जैसे पूर्ति हुई, जैसे पैसा मिल जाए आपकी इच्छा, तो लोभ जाग जाएगा। जैसे पैसे मिल गए तो लोभ, ये बना लो, ये बना लो, ये ले आओ, नहीं मिला तो क्रोध। और फिर ये जब करोगे तो फिर कर्म बंधन हो जाते, कर्म जैसा करोगे वैसा काटोगे। तो ये सिद्धांत है। मतलब जैसे आप, अगर आप जैसे एक लड़का, आप जैसे तेरी उम्र का लड़का, बढ़िया जैसे तेरी नौकरी लग जाए और बढ़िया तू काम काज करे, अब तेरे को एक बीमारी घुस जाएगी कि शादी करना है। अब शा, शा, शादी करना है तो फिर जैसे ही शादी करी फिर, क्योंकि देखो क्या है, जीव अकेला आया और अकेला जाता है।
बीमारी जाएगा।
फिर शादी भी करना, जैसे प्रेम करना और एक प्रेम होना, तो जैसे प्रेम करते हैं तो करना और होना, जैसे माँ का बच्चे के प्रति प्रेम होता है, और जैसे पति पत्नी प्रेम करते हैं, हाँ, तो होना और करना दोनों में अंतर है।
दिखावा कह सकते हैं,
तो प्रेम तो बहुत बिरलों को, जैसे लैला मजनू राजा, कोई बिरले को प्रेम होता है। तो अपने बारे में गलत धारणा, जैसे जैसे मैं हूं तो मैं स्वयं कभी दुखी नहीं होऊंगा। जो दुखी जो होता है वो जो उपाधियां जो है ही नहीं। जैसे अब मेरी शादी हो गई तो मैं पति हो गया, जैसे अब यश हो गया, जैसे बच्चा हो गया तो मैं पिता हो गया, मेरे पिता की उपाधि से मैं पुत्र हो गया। अब ये मैं कहीं तीन बना क्या, मैं तो जो कहते हूँ वही हूँ। बाकी क्या होता है, मन का तादाद हो जाता है। जैसे मैं स्वयं में स्थित रूप, जिसको स्थित प्रज्ञा बोला, तो कोई दुख नहीं है। और जैसे ही अगर वो मैं पति बना, ये लाना वो लाना, साग सब्जी लाना, सब
दुख की स्टार्टिंग हो गई।
मतलब वहां से आपका तादाद में हुआ मन का, और बस। तो स्वयं में स्थित आपको संसार में क्या करना है, रोल प्ले करना है, लीला, जिसको जैसे भगवान ने लीला करी, कोई जैसा गाना जैसा बजाना, तो आप जैसे पत्नी के सामने पति का रोल प्ले करो, पुत्र के सामने, तो ये चीजें जब आप मन पे काम करेंगे, साधना करेंगे, जब जाके आएंगी, ऐसा नहीं आएंगी।
लीला।
मतलब जैसे आदमी को कहीं ना कहीं रस चाहिए, आनंद, तो अगर उसको उस रस का पता नहीं है तो या उसका मन लगेगा। और मन की मन लगाने के लिए ऐसा नहीं है कि लोग कहते हैं कि मन लगता नहीं है। जैसे कई उदाहरण, जैसे कोई भी महिला बीस साल अपने माँ बाप क्या रहती, बीस बाईस साल जो भी शादी की उम्र तक रहती ना, फिर वो यहाँ आ जाती है, जैसे तेरी मम्मी आ गई, तो वहां से मन हट गया कि नहीं हट गया? अब अपन को कि जा वहां जा तो जाएगी क्या, वो कहेगी ये मेरा घर, तो हट गया कि नहीं मन? तो अगर आप अभ्यास और ये सब चीज़ें करेंगे, उस पर विश्वास रखेंगे, तो मन, और कहते हैं ना अमन चैन, आप बिना मन के हो जाओ तो, तो जैसे ही अनहद नाद वगैरह सुनाई देते हैं अंदर से, तो वह अमन की स्थिति, तो उसमें फिर आदमी को कोई कर्म नहीं होते और करता भी नहीं, भोगता भी नहीं, मन से कर्म होते हैं। और जब आत्मभाव में आदमी रहता तो कर्म नहीं होते। जैसे अर्जुन को भगवान ने क्या करा, दिव्य दृष्टि दी और फिर सब मारा उन्होंने, तो मैं भी आत्मा हूं, वो भी आत्मा है, ना मैं मरा ना वो मरा, मैं भी अमर हूं वो भी अमर है, तो कोई कर्म बंधन नहीं होते। और जैसे ही आप जैसे आत्मभाव से हटे, अपने बारे में गलत जानकारी, तो फिर वहाँ से वो चालू हो जाता है। फिर कर्म और ये सब चीज़ें।
तो अपन शुरुआत शुरुआत कैसे कर सकते हैं? मतलब एक जैसे मेरी एज में मुझे शुरुआत करना है कि यार मैं मेरे ऊपर खुद की जानकारी प्राप्त करूँ, तो उसका क्या ज़रिया है, वो कैसे प्राप्त कर सकते
उसके लिए जैसे तीन चाबी हैं, एक कर्म मार्ग, भक्ति मार्ग, ज्ञान मार्ग। तो कोई भी एक रास्ते पे चलो आप, जैसे ज्ञान मार्ग है, यम नियम प्राणायाम प्रत्याहार ध्यान धारणा समाधि। तो ये तो ध्यान करना, ये सब सीखना। और ध्यान का आप समझदारी समझना, जैसे अर्जुन को वह कोई अर्जुन ने कोई वह ध्यान या या कुछ थोड़ी करा, भगवान ने समझाया और समझ में आ गई।
हाँ।
तो जो अच्छे इंटेलिजेंट है वो समझ जाते हैं, उनको कोई करने की जरूरत नहीं।
मतलब शुरुआत एक आदमी को ध्यान लगाने से करनी चाहिए कि थोड़े बहुत समय कोशिश करे, पंद्रह मिनट बीस मिनट,
देखो क्या है, जैसे रामायण में चौपाई है कि बिन सत्संग विवेक ना होई, राम कृपा बिन सुलभ न होई। बिन सत्संग से विवेक नहीं जागेगा। विवेक का मतलब पूर्ण समाधान। पूर्ण समाधान काय में है? जैसे एक अंधा आदमी, आप रोड पार करा दो, ये करा दो, वो करो, उसकी समस्या का समाधान नहीं होगा, मतलब कल फिर वही नहीं।
जब तक उसको
और जैसे उसको डॉक्टर हार्डिया के पास ले जाओ और उसको आँख दिला दो, फिर मदद नहीं मांगेगा। ये विवेकपूर्वक। जैसे आप अपने को पूर्ण समाधान चाहिए, जैसे अपन पैसे कमा लो, ये कर लो, वो कर लो, तो इससे पूर्ण समाधान नहीं होगा। आपको जो आनंद मिलेगा वो भगवत प्राप्ति, आत्मसमर्पण के बाद ही आनंद मिलेगा, अन्यथा आपको आनंद संसार में आनंद है ही नहीं। तो अंतर्मुखी जब तक नहीं होंगे आप, भले ही कितने ही, जैसे सिकंदर सरीका, जैसे वो अपन ने एक दिन बात करी थी पैसे वाले, जैसे सिकंदर, हिटलर और ये सब, तो इनको आनंद, आनंद के लिए अलग दिशा, जैसे बुद्ध महावीर, इनको उसके लिए कुछ, जैसे रैदास, मन चंगा तो कठौती में गंगा, मतलब वो कहीं गए क्या, वहीं बैठे बैठे सब, तो मन पे काम करना।
अगर जैसे इसको मैं कंक्लूड करूँ इस सेशन को, तो मतलब शुरुआत आपको ध्यान से करनी चाहिए। आप पंद्रह मिनट बीस मिनट या जितना आपसे बन पाए, आधा घंटा एक घंटा
हाँ, जैसे चौबीस घंटे होता है, चौबीस घंटे होते हैं, आप तेईस घंटे संसार के लिए जियो, पढ़ाई लिखाई सब चीज करो, एक घंटा अपने लिए, उसमें फिर संसार नहीं आना।
अपने लिए,
जैसे ध्यान, जैसे अपन ध्यान करना वरना वो अलग सिस्टम है। वास्तविक ध्यान जैसे आप रात में सो जाते हो तो क्या करते हो?
कुछ भी नहीं।
कुछ कुछ भी नहीं करते, जा, जाए बिस्तर पर लेटते हैं, थोड़ी देर नींद आ जाए, आ जाए, नींद आ जाती है।
कुछ भी नहीं,
तो जो नींद आ जाती तो आप सब छूट जाते। ये, ये, ये है ध्यान की पूर्ण अवस्था, सुसुप्ति बोलते हैं जिसको।
ओरिजिनल।
बाकी तो ओरिजिनल।
अभी जैसे अपन यहाँ बैठे हैं, जैसे जैसे मेरा अपन जैसे कमरे में बैठे तो मेरा कमरा तो कमरे से मैं अलग हूँ। जैसे एक कुर्सी पे बैठा हूँ, मेरी कुर्सी तो कुर्सी से मैं अलग हूँ। मेरे कपड़े तो कपड़े से मैं अलग हूँ। फिर मेरा शरीर और मैं अलग, यहाँ से आदमी अलग नहीं कर पाता है। मेरा शरीर, मेरा मन, मेरे विचार यहाँ से अलग नहीं कर पाता है। <laughs> तो जैसे ही आप अंदर जाएंगे तो आप अलग और वो चीज आखिरी में जैसे ये स्थिति हो जाती है, जैसे अपने राजा जनक को विदेह बोला, सीता जी को वैदेही बोला, जैसे गीला नारियल और सूखा नारियल, मतलब एक चिपका रहता है और सूखा नारियल अलग हो जाता है, तो वो विदेह की स्थिति है।
हम्म।
ऐसा आप अंदर से जाएंगे तो सब चीज़ें होती, मतलब अपने वेद शास्त्रों में या इनमें सब। तो मूल समस्या है मैं कौन हूँ, यहाँ से अज्ञान चालू होता है। तो मैं गीता कहती मैं आत्मा हूँ, बिना जैसे कोई कहीं का भी आदमी हो, वो जब निकल जाती है, चाहे अमेरिका का चाहे पाकिस्तान का, सब आदमी पांच तत्व के बने, खुद पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश।
हाँ, मतलब अपन लोग शुरुआत ध्यान से कर सकते हैं, फिर बाकी प्रोसेस जो है वो ऑटोमेटिक इंसान सीखता चलता है।
हाँ, आप थोड़ा सा अंदर जाके झांके तो सही अपने अंदर, और ये जो साधनाएं बताई हैं इन पे काम करें तो आपको समझ में आएगा।
ठीक है, ठीक है पिताजी, आनंद की जय हो।
ठीक, आज के आनंदिक ये।